हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूं Taranga Electronics चैनल में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं Clarion कंपनी के CRT TV है। मैं पार्टी के घर पर ये रिपेयर करने के लिए आया हूं और इसका पावर स्विच जो मेन पावर स्विच इधर है, ठीक है। और ये TV on नहीं हो रहा है। मैं सप्लाई दे के मैं टेस्ट किया, इसका इंडिकेटर भी नहीं जल रहा है। तब देख सकते हो ये जो Clarion कंपनी का टीवी है। दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि देखिए ये जो Clarion कंपनी का टीवी है, इसका बैक कवर का पीछे जो मॉडल नंबर होता है ये आप अच्छा करके एक बार देख लीजिए, ठीक है। तो ये टीवी का जो मॉडल नंबर यहाँ पर देखा जाता है, आप देखिए यहाँ पर कुछ भी नंबर नहीं है, सिर्फ टीवी फोर्टीन सेवनटीन ट्वेंटी वन ये लिखा है, ये मॉडल नंबर नहीं है। तो इसलिए आपको कंफर्म होना चाहिए कि ओरिजिनल Clarion कंपनी का टीवी नहीं है, इसका अंदर चाइना किट है, ठीक है। और मार्केट का जो Clarion कंपनी का टीवी होता है उसका पीसीबी बहुत अलग टाइप होता है, ठीक है। तो चलिए मैं ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों ये टीवी को मैं बैक कवर ओपन किया और आप देख सकते हो इसका जो योक है, देखिए ये स्क्वायर टाइप जो Ultra slim योक होता है और ट्यूब होता है, ठीक है। और इसका पीसीबी देखिए नॉर्मल सा पीसीबी है, ये Ultra slim पीसीबी नहीं है, तभी पीसीबी किस तरह कनेक्शन किया है। और आप देख सकते हो इसका जो आउटपुट सेक्शन सिर्फ एक सोलह सौ वोल्ट वाला बड़ा पीएफ है और एक्स्ट्रा कुछ भी इम्पोर्टेंट पार्ट्स नहीं है जो ईस्ट वेस्ट ईस्ट वेस्ट सेक्शन के अंदर यूज़ होता है, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि ये जो death problem है, ये प्रॉब्लम आपको रिपेयर करके दिखाऊंगा और कैसे रिपेयर किया जाता है ये भी सब कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो मैं पार्टी का घर पर हूँ और दोस्तों पार्टी के घर पर tv repairing करना बहुत टफ होता है, तो बहुत वीडियो में आपको दिखाया। तो चलिए मैं इसका जो वायरिंग मैं ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। जो <coughs> स्पीकर का वायर, ठीक है, सेंसर का, पैनल का सब कुछ वायर, और ये अच्छा करके और पीसीबी उल्टा करने के उल्टा करके काम करने के लिए ये करना पड़ेगा, नहीं तो पीसीबी उल्टा नहीं होगा, ठीक है। तो इसका जो डिगसिंग कॉइल का वायर है ये भी ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। और ये ओपन करने का बाद मेन एसी कॉर्ड ये कनेक्शन करके रखा है क्योंकि इसका वायर थोड़ा लंबा है, तो उसका बाद ये पीसीबी को ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये डेड सेट है, ये चालू नहीं हो रहा है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जब इस तरह कुछ भी टीवी आप रिपेयरिंग करेगा तो करने का पहले आपको जो ध्यान रखना पड़ेगा कि फर्स्ट ये जो एसी कॉर्ड है ये स्विच भाया होके पीसीबी पर जाता है, पूरा कंटिन्यूटी आप एक बार चेक कर लीजिए, ठीक है। वो चेक करने के बाद आप ये जो पॉइंट है, ठीक है, ये सब कुछ चेक करने के बाद ये पीसीबी का मेन जो कैपेसिटर होता है वो पॉइंट पर वोल्टेज स्टोर होता है कि नहीं है, एक बार आपको चेक करना पड़ेगा।
तो दोस्तों चलिए, इसीलिए मीटर को मैं देखिए six hundred DC volt range पर सिलेक्ट करके रखा है, ठीक है, क्योंकि कैपेसिटर का अंदर 300 वोल्ट के आसपास कभी-कभी स्टोर होता है। आप देख सकते हो, देखिए 295 का आसपास वोल्टेज स्टोर हो गया है। दोस्तों इस टाइम में एसी को ओपन करके ही रखा है, क्योंकि ये इतना वोल्ट जो स्टोर हो गया, आप आ, कुछ भी रीजन से कैपेसिटर पर टच हो जाएगा तो आपको इतना झटका देगा कि आपका हाथ भी वो क्या बताऊँगा डैमेज कर देगा, ठीक है। तब देख सकते हो एसी कॉर्ड में एक हाथ पर ले लिया और आपको तब भी देखा तो वोल्टेज देखिए स्टोर हो गया है। तो दोस्तों तो ये वोल्टेज को आपको डिस्चार्ज करना पड़ेगा, किस तरह आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए
ধরে থাক সরিয়ে নিচ্ছিস।
स्क्रू ड्राइवर लेके इस तरह डिस्चार्ज किया, लेकिन दोस्तों ये सही तरीका नहीं है, ठीक है।
মাল কি?
ये बम जैसी आवाज़ इस तरह निकलता है। तो दोस्तों ये सही तरीका नहीं है, क्योंकि मैं पार्टी के घर पर हूँ और ये पोजीशन पर आपको बहुत वीडियो में बताया कि आप 100 वाट 200 वाट कुछ भी लैम्प लेके, ठीक है, आप डिस्चार्ज कीजिए, ठीक है। और सी एफ एल से सॉरी आप एल ई डी लैम्प से डिस्चार्ज करेगा तो पूरा डिस्चार्ज नहीं होगा, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। और डिस्चार्ज करने का बाद आप पीसी पर काम कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों चलिए, उसका बाद ये जो एक्चुअली चार्ज जब स्टोर हो जाता है, इसलिए आपको कन्फर्म होना चाहिए कि ये पावर सेक्शन का फॉल्ट है। तो इसलिए पावर सेक्शन का जो पार्ट्स होता है सब कुछ आपको अच्छा करके देखना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको दिखा देता हूँ, ये str power supply है, ठीक है। और कुछ भी फटा फूटा तब भी दोस्तों ये पीसीबी का और अच्छा करके दिखना पड़ेगा। दोस्तों चलिए दोस्तों एक्चुअली मेन पावर के जो कैपेसिटर पर वोल्टेज स्टोर होने का बहुत कुछ रीजन हो सकता है। आप देख सकते हो ये पोजीशन पर दो रेजिस्टेंस है, ठीक है। और ये जो दो रेजिस्टेंस, इसका वैल्यू जो होता है 120 के का आसपास, ठीक है। अधिकतर पीसीबी के अंदर 120 के का दोनों रेजिस्टेंस सीरीज कनेक्शन देखा जाता है। ये रेजिस्टेंस फॉल्ट से और ओपन होने का बाद इस तरह प्रॉब्लम अधिक होता है और एसटीआर भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो दोस्तों अभी मैं चेक करके देखा है कि उसका जो दो रेजिस्टेंस है, एक रेजिस्टेंस वो ओपन हो गया है क्योंकि उसका कनेक्शन कुछ भी नहीं है। और इसका जो कनेक्शन देखिए, जो मेन कैपेसिटर है, ये मेन कैपेसिटर का पॉजिटिव लाइन से ये ये जो सीरीज लाइन का दो जो रेजिस्टेंस है, ये वो रेजिस्टेंस है, ठीक है। और ये रेजिस्टेंस से एक फीडबैक सप्लाई जो ट्वेल्व वोल्ट का आसपास आउटपुट होता है, और वो वोल्टेज या सर्किट पर नहीं आएगा तो कैपेसिटर उस पर चार्ज स्टोर हो जाता है और पावर सेक्शन रेगुलेशन नहीं होगा, ठीक है। ये एक भी रीजन है। तो ये रेजिस्टेंस को मैं चेक किया, ये एक रेजिस्टेंस ओपन हो गया, तो वो रेजिस्टेंस को एक बार चेंज करके आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों और उसका साथ मैं अच्छा करके पीसीबी को देखने के बाद देखिए यहाँ पर एक कैपेसिटर ये फट गया, ठीक है। तो ये कैपेसिटर आप न्यू लगा सकते हो, आप ओपन भी कर सकते हो, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चलिए मैं ये कैपेसिटर को ओपन कर दूंगा और जो दो रेजिस्टेंस है वहाँ पर मैं रेजिस्टेंस लगाऊंगा, ठीक है। देखते हो मेरा पास रेजिस्टेंस है कि नहीं है। दोस्तों ये दो रेजिस्टेंस जो है ये 120 के का ये दोनों रेजिस्टेंस का एक एक वैल्यू होता है और ये सेम रेजिस्टेंस मेरा पास नहीं है, लेकिन मेरा पास जो एक रेजिस्टेंस है उसका जो वैल्यू 270 के का एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो दोस्तों आ, अब देख सकते हो यहाँ पर मैं वो एक रेजिस्टेंस लगाया क्योंकि वो सीरीज हटा दिया और एक रेजिस्टेंस लगाया और ये और ये वन वाट का रेजिस्टेंस है, ठीक है। और पीएफ तो मैं आउट कर दिया। तो आउट करने का बाद आपको दिखाता हूँ कि अब देखिए इसका जो पोजीशन आप दोबारा फॉलो कीजिए, क्योंकि ये जो मेन कैपेसिटर का पॉजिटिव सप्लाई है ये पॉइंट से ये पॉइंट से ये पॉइंट पर दो रेजिस्टेंस था, मैं डायरेक्ट इधर से इधर कनेक्शन कर दिया, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, ये पॉइंट से मैं ये रेजिस्टेंस कनेक्शन कर दिया और उसका बाद एक बार देखना पड़ेगा सप्लाई देके। अब देख सकते हो पीएफ भी ओपन कर दिया, ठीक है। और आपको इस टाइम देखूंगा सप्लाई देके, ठीक है। आ, तो दोस्तों एक्चुअली power problem पार्टी के घर पर आ, मैं रेडी करता हूँ। मैं सब पर जब करता हूँ सीरीज लाइन से ही टेस्ट करता हूँ, तो कुछ भी लाइन मेरा पास नहीं है, पार्टी का घर पर भी नहीं है, तो कोई बात नहीं, एक बार सप्लाई दे के देना पड़ेगा। और पार्टी का घर पर इस तरह प्रॉब्लम रिपेयर नहीं होगा तो आपका पास मॉडुलर है तो मॉडुलर यूज़ कर सकते हो। तो मेरा पास भी मॉडुलर मौजूद है, मैं एक बार टारगेट किया कि मॉडुलर लगा दूंगा, तो तब भी मैं थोड़ा सा आ, कुछ इधर उधर चेक करने के बाद वो पता चल गया कि रेजिस्टेंस फॉल्ट है। तो दोस्तों मैं सप्लाई दे दिया, ठीक है। और देखा जाता है कि TV ऑन हो गया है, तो आपको दिखाता हूँ और अच्छा करके अब देखिए, देखिए TV ऑन हो गया, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो लास्ट तक देखिए, मैं पिक्चर भी देख के दिखाऊंगा, ठीक है, ऑडियो वीडियो आता है कि नहीं, ठीक है। और दोस्तों ये ऑडियो वीडियो आने के बाद ये वीडियो अच्छा लगे तो आपको एक, आप एक ज़रूर लाइक कर दीजिए और ये चैनल पर आप ना है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। और पार्टी का घर पर tv repairing करना बहुत टफ होता है, तो एक्चुअली पार्टी का घर पर tv repairing करने का ऊपर मैं बहुत वीडियो बनाया, वो वीडियो देखना चाहता हूँ तो आप प्लेलिस्ट चेक कीजिए, ठीक है। प्लेलिस्ट के अंदर मैं वो बहुत सारे वीडियो मैं दे दूंगा, ठीक है। और जब घर पर टीवी सॉरी टेबल पर मैं tv repairing करता हूँ तो वोल्टेज डिटेल सब कुछ आपको क्लियर करके दिखाता हूँ, लेकिन मैं घर पर करता हूँ और ये जो ऑडियो मैं सिर्फ अलग देता हूँ, ठीक है। सिर्फ ये कैमरा मोबाइल कैमरा से कैप्चर किया और आप देख सकते हो एक हाथ से मैं मोबाइल से कैमरा करता हूँ और एक हाथ से मैं काम करता हूँ। इस तरह काम करना सब कुछ चेक करके देखना बहुत टफ होता है, ठीक है।
तो दोस्तों अब देख सकते हो इसका वायरिंग में सब कुछ कनेक्शन कर देता हूँ, ठीक है। आ, जो स्पीकर का वायर है ये साउंड आईसी का पास होता है, ठीक है। और जो सेंसर पैनल का जो वायर वो सेम पास पास होता है, ठीक है। और एवी का पॉइंट वो ट्यूनर का पास होता है। इस तरह आपको धीरे से ध्यान से ओपन करना और लगाना होता है, ठीक है। मैं सब कुछ काट दिया। तो दोस्तों चलिए उसका बाद आ, आपको एक बार सप्लाई दे के दिखाऊंगा, तो इसलिए थोड़ा सा मैं सेट कर लेता हूँ और आपको टीवी को घुमा के भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं सेट करने के बाद आपको दिखाऊंगा इसका सेटअप बॉक्स से ऑडियो वीडियो सप्लाई इन करके। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसका ऑडियो वीडियो सब कुछ होके आ गया। तो मैं ऑडियो म्यूट करके रखा है कि, कि ऑडियो का बजाय वीडियो का अंदर कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाता है और वीडियो लास्ट में डिलीट ही करना पड़ेगा, इसलिए मैं साउंड नहीं देता हूँ। तो दोस्तों थैंक यू वीडियो पूरा देखने के लिए।